हाई वेलकम तो मैं चैनल इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेस्टन नमर 15 तो धान्दुजी का राइट टू फार टी और फार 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 फार्लिविंग स्टेटमेंट्स पहला दिया हुआ है दा नंबर आफ डिजिट्स इना स्क्वेर नंबर इस इवेन तो क्या एक स्क्वेर नंबर में जो नंबर आफ डिजिट्स होते हैं क्या इवेन होते हैं बिलकुल कोई जरूरी नहीं है हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं means जिसे की 196 169 या फिर 100 यह क्या है यह perfect squares ही तो हैं यह है 14 का square यह आपका 13 का square और यह आपका है 10 का square तो यह सब numbers क्या है मतलब कि यह तो even numbers है फिर भी इसमें number of digits कितना है odd है तो हमारा यह कहना कि number of digits in a square number is even it is not always true तो हम इसको कर देंगे false means f F are false right the square of a prime number is prime तो क्या एक prime number का जो square होता है prime होता है definitely not जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ 3 क्या है एक prime number है 3 का square करेंगो तो क्या मिलेगा 9 मिलेगा 9 क्या है prime number नहीं है क्योंकि 9 जो है 3 से भी divide हो जाएगा खूद से भी divide होगा और 3 से भी divide हो जाएगा क्योंकि prime number वो होते है जो किवल खूद से divide होते हैं और 1 से divide होते है लेकि 9 जो है 3 से भी divide हो जाएगा इसलिए जरूरी नहीं है मैं रहे हमेशा ये जरूरी नहीं है बिल्कुल ये क्या है square of a prime number is prime ये गलत है बिल्कुल definitely ये false है ये तो कभी नहीं होगा आगे बढ़ते है the sum of two square numbers is a square number तो जरूरी नहीं है हमेशा ये सही नहीं होता कभी कभी सही होता है जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ हमेशा क्यों सही नहीं होता let me show you देखिए बोला है कि the sum of two square numbers is a square number तो हम दो number से ले लेते हैं जैसे कि मैं लेकि 3 लेते हैं 3 के square कर लेते हैं plus 4 ले लेते हैं 4 के square कर लेते हैं देखते हैं क्या मिलता है तो 3 square क्या मिलेगा 9 plus 4 square किता मिलेगा 16 add करने किता मिलेगा 25 25 क्या है एक square number है तो यहां पर तो लागू हो रहा है यह statement कर रहा है कि the sum of two square numbers sum of two square numbers is a square number 25 क्या है? एक square number है क्योंकि 5 का square है but it is not always true जिसे माल लेज़े कि अब लेते हैं हम 4 square plus अब लेते हैं 5 square अब क्या मिलेगा? 4, 4 जा मिल जाएगा 16 plus 5, 5, 25 यह दोनों तो square numbers हैं बट इनका addition क्या मिलेगा? दिखें 6 and 5, 11 का 1 2 and 1, 3 and 1, 4 41, 41 is not a square number इसका मतलब कि यह हमेशा true नहीं होता कि sum of squares of two square numbers is equal to an square number यह हमेशा नहीं फाल होता, इसका मतलब कि यह false है चलते हैं, next, fourth one सारे का सारे गलत हो रहा है देखते हैं, कौन सा true होता है the difference of two square numbers is a square number अब यहाँ पर difference दे दिया कि दो square numbers का difference होता है वो हमेशा square number होता है कैसा होता है? कभी-कभी हो सकता है हमेशा नहीं होता जैसे, for example, कभ होगा? तो हम यहाँ देख लेते हैं यहाँ, यहाँ हम करते हैं 5 के square, minus 4 का square तो क्या मिलेगा? देखे, 2 square numbers का difference निकाल रहे हैं तो 5 का square निकालेंगे तो मिलेगा 25, वैसे minus करेंगे यहाँ 4 का square, तो मिलेगा आपको 16 क्या मिल जाएगा? 9 9 क्या है? एक perfect square है तो यहाँ पर तो लागों हो रहा है लेकिन हर जगा नहीं होगा जैसे मैं यहाँ पर देखाता हूँ आपको सिमाल लिए कि हम लेते हैं 2 numbers, जैसे कि ले लेते हैं 6 का square, minus 5 का square यह जो difference आएगा यह perfect square नहीं है क्यों? क्योंकि 6, 6 का square करेंगे तो मिलेगा हमें 36, minus 25 और यह minus करेंगे तो मिलेगा 11 और 11 is not a property square इसलिए यह भी हमेसा correct जो है नहीं होगा इसका मतलब यहाँ भी हम लिखेंगे F आगे देखते हैं the product of two square numbers is a square number तो दो square numbers का जो product होगा वो भी एक square number होगा क्या यह सही है तो यह वाला correct है यह जो है पूरी तरह से 100% correct है हम करेंगे क्या आपको दिखाते हैं क्यों correct है the product of two square numbers दो square number ले लिजे जैसे मैं ले लेता हूँ 25 multiplied by 9 तो 25 और 9 क्या है perfect squares है तो यह भी जो product आना चाहिए वो भी क्या आना चाहिए perfect square आना चाहिए तो 25 और 9 कितना होता है 225 होता है और 225 किसका square होता है 15 का square होता है आचा तो आप कहेंगे कि ठीक है यहाँ पे हो गया ना क्या हर जगा होगा तो definitely हर जगा होगा क्यों होगा मैं आपको बता रहा हूँ फिर से एक नए example से जैसे कि लेटर सपोज आपके पास है 25 और इपलाई करना है आप 36 में ठीक है यह दोनों क्या है दोनों perfect squares है इनको हम लिख सकते है इस तरीके से 5 का square इंटू 36 को लिख सकते है 6 का square ठीक है अब यहाँ पर देखे दोनों पर square है हम लोग फामुला पढ़े है कि a to the power m into b to the power m रहता है तो हम a into b करके whole power m ले सकते है तो यहाँ पर भी वही कर लेते है 5 into 6 करके और power m ले लिए यह मैं तो square ले लिए यहाँ पर क्या मिलेगा 5, 6, 30 मिल जाएगा 30 का square देखे यह भी तो एक square number ही आ गया क्योंकि सम कुछ यह किसी number का square है मतलब कि यह square number ही है मतलब कि यह थिर सिजा 9 करेंगे तो यह आजाएगा 900 900 क्या होता है यह भी एक square number ही होता है तो हमेशा हमेशा जो है यही rule follow होगा हर case में जब ही आप 2 perfect square लेंगे तो ऐसा ऐसा बना करके solve कर सकते हैं और resulting जो number आएगा वो भी एक perfect square ही आएगा क्योंकि हमेशा इसी तरके solve होगा और जब ऐसे solve होगा तो वो perfect square ही बनेगा that is हमारा पांचवा जो है finally correct हो गया मतलब T this is true पहली बार चार लोग के बाद जो है ये पांचवा जो है true हुआ है चलिए next करते है sixth one no square number is negative बिलकुल ये भी इदम true है 100% तो इसको हम दिखाते हैं कि क्यों कोई भी number जो है किसी भी number का square करेंगे तो वो हमेशा क्या आएगा positive आएगा no square number is negative ये कोई भी square number जो है negative नहीं होता जैसे माल लिजे minus two का square करेंगे क्या ये भी positive होगा बिलकुल भी positive होगा क्यों क्यों कि minus two को ये हम minus two में multiply करते हैं तो minus minus क्या हो जाता है positive हो जाता है और 2ड जा 4 हो जाता है मतलब कि हमेशा एक square number हमेशा positive होता है that's why यहाँ पर क्या होगा answer T होगा ओके ग्रेट दो T आ गए लगता है कि 7th वाला भी T आएगा there is no square number between 50 and 60 तो अब बताएं 50 और 60 की बीच में कोई भी square number नहीं है क्या correct है तो हम यहाँ पर आपको पहले so करते है और यह true है यह भी statement क्या है perfectly 100% true है क्यों क्योंकि 50 और 60 की बीच में कोई भी perfect square नहीं होता जैसे कि आप यदि 7 के square करेंगे तो क्या मिलेगा 49 मिलेगा ठीक है 50 के just पहले आप यह 50 के बाहर नहीं मिला है तो आप सुच देएंगे ठीक है 70 के square करने पतब 49 होई गया अब यदि 8 के square करेंगे तो हो सकता है कि 50 के ऊपर चला जाए और 60 के डिचर है तो करते हैं आप देखे 8 के square करेंगे उपर क्या मिलेगा 64 मिल जाएगा मतलब 60 से ऊपर जम कर गया मतलब कि 50 से पहले आ रहा था 49 जो की perfect square है और 60 से आगे आ रहा है 64 जो की perfect square है लेकिन उसके बीच में कोई भी number नहीं मिलेगा जो perfect square होगा That's it मतलब कि यहाँ पर क्या होगा ये This is true This is definitely true ओके आगे बढ़ते हैं There are 14 square numbers up to 200 मतलब कि 200 तक 14 square numbers है बिल्कुली correct है क्यों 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 हम जानते हैं कि जो 14 number होता है 1 से लेकर 14 तक इदी square करेंगे तो 200 से नीचे ही आएगा क्योंकि 14 लास्ट वाला number 14 है 14 के square करने को तक आएगा 196 आता है और 15 करने पर क्या होता है 225 बजाता है मतलब ये 200 से जएदा आ गया हमें बस देखना है यहां तक 14 के square करने पर 196 आ रहा है इसका मतलब कि 14 numbers 200 से नीचे ऐसे आएगे numbers जो 14 square numbers होंगे correct तो मतलब कि ये भी correct है 100% true है तो इसमें बड़ी अच्छे से arrange कर दिया है पहले-पहले false वाले को दे दिया और उसके बाद true वाले को दे दिया इसमें inter conversion नहीं किया है मतलब true वाले को उपर रखना चाहिए था false वाले को नीचे रखना चाहिए था that would have been somewhat tougher great तो हम समझ गया है कि कैसे करेंगे इसको इसको अच्छा लागा solution या explanation तो please like कर दिजिए अब दोसको share करिए और कोई भी doubt है तो comment box आपके लिए है या पिर doubt नहीं भी है तब भी comment box में कुछ ना कुछ comment करेंगे तो मेरे लिए अच्छा रहेगा thank you so much for watching bye